दोस्तों आज की इस वीडियो मैं आपको बताऊंगा कि आप अपना घर बैठे अपने मुबाइल फोन से ही आप अपने आधार कार्ड बे अपना जन्मिति ठीक कैसे सुधार कर सकते हैं तो दोस्तों वीडियो को सुरू से लिगे लास्तिक दिखी और साथ भी अगर हमारे चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दिएगा तक याने वाले वीडियो के सभी नूटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पोचे तो आई दोस् किसी भी इंटरनेट ब्राउजर को ओपेन कर लेना है दोस्तों ओपेन करने के बास से यहां पर आपको गूगल में सर्च करना है यू आई डी एई डॉट जी ओवी डॉट इन दोस्तों इस वीडियो के डिस्क्रिप्सिन बॉक्स में मिल जागा आप चाहें तो वहां से भी डिरेक्ट ओपेन कर सकते हैं दोस्तों यहां पे जो सबसे पहला वाला लिंक आए आपको इस लिंक को ओपेन करना है यह आधार का ओफिसियल वेबसाइट है अभी दोस्तों आ करना क्या है यहां पे आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है और दोस्तों यहां पे आपको अपड़ेट आधार वाले शेक्शन में एक लिंक मिलेगा अपड़ेट डेमोग्राफिक डाटा ओनलाइन तो दोस्तों आपको इस पे क्लिक कर देना है दोस्तों इस पे क्लि अभी नहीं आया, यहाँ पे एक बार रिफ्रेस्ट कर देते हैं, यहाँ पे capture code अभी आ गया है, और दोस्तों इस capture code के यहाँ पे उपर वाले box में आपको यहाँ पे आपको type कर देना है, तो दोस्तों यहाँ पे आपको आधार नमबर और उसके नीचे capture code फिलब करके और आपको send OTP पे क्लिक कर देना है, send OTP पे क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पे one time password has been successfully sent, मतलब कि दोस्तों हमारे registered mobile पे जो आधार कार्ड में लिंक है, उस पे एक OTP send कर दिया गया है, उस OTP को दोस्तों यहाँ पे नीचे यहाँ पे आपको enter OTP वाले box में आपको fill up कर देना है, और fill up करने के बाद से दोस्तों आपको logging पे क्लिक कर देना है, दोस्तों logging पे क्लिक करते ही यहाँ पे आपको दो option मिलेंगे, तो दोस्तों यहाँ पे आपको update demographics data पे आपको click कर देना है और click करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे आपको इतने सारे option मिल रहा है language, name, gender, date of birth, address, दोस्तों अभी mobile और email ID enable नहीं हुआ है, आने वाले समय में यह भी enable हो जाएगा तो दोस्तों यहाँ पे आपको करना क्या है कि यहाँ पे आपको date of birth तो दोस्तों यहाँ पे date of birth में एक आपको instruction यहाँ पे दिया हुआ है attempt left one, one attempt left, दोस्तों आप पूरे अपने जीवन काल में एक बार आपना date of birth अपने अधार कार्ड में सुधार कर सकते हैं तो दोस्तो यहां पे आपको डेटा बर्थ पर क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद से दोस्तो आपको प्रोसेट पर क्लिक करने के बाद से यहां पे आपको एक छोटा सा बॉक्स दिख रहा है आपको इस बॉक्स में चेक कर देना है और चेक करने के बाद से दोस्तो आप आपको कौन सा डेटा वर्थ आपको क्या आपको उसमें सुधार करना है वो आपको यहाँ पे टाइप मलब आपको यहाँ पे सेलेक कर लेना है तो दोस्तों यहाँ पे एक चोटा से जो एरो का आइकोन दिख रहा है इस पे आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बासे दोस्त दोस्तो data bus select कर लेने के वाद से यहां पे दिया हुआ है upload valid document तो दोस्तो यहां पे आपको एक पार फिर से छोटा सा arrow वाला icon दिख रहा है आपको इस पे click करना है और click करने वाद से आप यहां पे दिख सकते हैं इतने सारे जो certificate है इनहीं को आपको upload करना है दोस्तो आपको अप आपके पास bus certificate है तो आपको third पे दोस्तो अगर आपके पास pen card है मतलब जो भी document में आपके पास है आपको उसको select कर लेना है दोस्तो select कर लेने के पास से आपको करना क्या है कि यहां पे upload document पे click करना है और click करने के पास दोस्तो आप चाहें तो अपने mobile से डारेक्टर photo की सकत और दोस्तो जो file है वो jpg और png में ही होना चाहिए तो यहां पर दोस्तो मैं अपने phone से ही यहां पर मैं ले लेता हूँ क्योंकि मैं अपने phone में पहले से ही उस photo को खीच के रखा है अभी दोस्तो देख सकते हैं मैंने यहां पर image मैंने अपने gallery से लिया है वो यहां पर दोस्तो preview पे click करते ही यहाँ पे एक बार आपको confirm करने के लिए आ जाएगा कि एक बार आप देख लिजे आपका जो आपने जो किया है वो सही है कि नहीं है अगर गलत है तो यहाँ पे आपको edit पे click करके आपको उसको change कर देना है अभी दोस्तो यहाँ पे आपको capture code यहाँ प पे क्लिक करते हैं, वन टाइम पासवर्ड एक बाद फिर से आपके रिजिस्टर्ड मॉबाइल नंबर पे सेंड कर दिया गया, उस पासवर्ड को दोस्तों यहाँ पे आपको इंटर OTP में यहाँ पे टाइप कर देना है और टाइप करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे चोटा वाला बॉक्स देख रहा है इसमें आपको चेक करते हैं, और चेक करने के बाद से दोस्तों आपको MEC payment पे क्लिक कर देना है दोस्तों UIDAI आपका correction करने के लिए मतर 50 रूपे लेता है दोस्तों यहीं चाहिए आप अगर बाहर कराते हैं तो काफी इस समय लूटा पार्टी चल रहा है कहीं कोई 200 रुपे भी लेता है कहीं कोई 300 भी लेता है और दोस्तों इसका जो actual charge है जो UIDAI का वो है मत्र 50 रुपे है तो दोस्तों आपको सिर्फ और सिर्फ online 50 रुपे का पेमेंट करना है तो दोस्तों यहाँ पे आपको Mac Payment पे क्लिक कर देना है दोस्तों Mac Payment पे क्लिक करते हैं यहाँ पे आपको कुछ सेकंड तक वेट करना है अभी दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको 50 रुपे का जो पेमेंट है वो आप चाहें तो debit card से दे सकते हैं या तो आप चाहें तो net banking से दे सकते हैं तो दुस्तो अगर आपको debit card से payment करना है तो यहाँ पे आपको debit card पे click कर देना है और click करने के बासे दुस्तो यहाँ पे card number में आपको card number भर देना है expiry में आपके debit card के आगे expiry लिखा होगा month or year आपको उसको यहाँ पर month or year टाइप कर देना है उसके पासे दोस्तों आपके debit card के पीछे जो black वाला chip होता है उसके नीचे एक 3 अक्षर का CVV code होगा आपको इसमें fill up कर देना है और दोस्तों आपके card पे आपका क्या नाम लिखा है आपको आपको इसमें fill up कर देना है दोस्तों अगर आपके card पे आपका नाम नहीं लिखा है तो जो भी आपके bank खाते में आपका नाम है उसको आपको यहाँ पर type कर देना है और type करने के वाद से दूस्तो आपको process पे click कर देना है दूस्तो process पे click करते ही आपके bank वाले account में जो भी mobile number link है उस पे आपको एक OTP जाएगा उस OTP को सिर्फ fill up करके submit कर देंगे तो आपका ये जो application है finally submit हो जाएगा और आपको एक srin number मिल जाएगा उससे आप live उसको आप track भी कर सकते हैं कि आपका क्या वो update का status है तो दूस्तो ऐसे आप भी अपना घर बैठे अपना सुधार कर सकते हैं दूस्तो ये process के आगे का प्रकरिया मैं इसलिए नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मुरे में कोई गलती नहीं है मैं आपे एक सिर्फ demo वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि दूस्तो डेटा बर्थ पूरे lifetime में एक बार ही सुधार कर सकते हैं तो दूस्तो आपका एकदम बिल्कुल finally कभी इसमें try न करें अगर बिल्कुल गलत हो तभी जाके आप सुधार करें तो वीडियो को लाइक कर दीगा साथ भी अगर चैनल पहली बार आ हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करकर बैल आकिन को प्रेस कर दीगा तक याने वाले वीडियो के सब्वी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पोचे और दोस्तों आपके मन में कोई भी सवाल हो तो मैंने कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ जैहिन वंदे मातरम